Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कलर्स के इस अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पे नए हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और video अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक क्या कीजिए। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में ही दिखाएँगे कि यहाँ पे जो निवेदिता होती है वो जाती है देविका के पास और कहती है कि तुम पार्टी इंजॉय कर रही हो ना? तो कहती है हाँ कि मैं पार्टी तो इंजॉय कर रही पर मुझे नहीं लगता है कि तुम इंजॉय कर रही हो। कहती क्यों? ऑफ कोर्स मैं कर रही हूँ, मेरी पार्टी है, मैं क्यों नहीं करूँगी? कहती अच्छा। फिर निवेदिता जो है देविका से कहती है कि कि मुझे तुमसे बात करनी है, उधर बैठ के करोगी? तो कहती क्यों, कोई ज़रूरी बात करनी है? कहती हाँ। तो कहती अच्छा चलो। फिर वो उधर आके बैठ के बात करने लगती है। तो निवेदिता पूछती है कि रवि के लिए ठीक तो हूँ ना? तो वो कहती है कैसा सवाल है हाँ, आप उसकी मंगेतर हो और तुम्हें ज़्यादा पता है, मुझसे क्यों पूछ रही है ये सब सवाल? हाँ, और अगर ये फिर से देविका देविका का रट लगाना तो प्लीज़ मुझसे मत ऐसा कोई सवाल करना, मैं यहाँ से जा रही हूँ। कहती नहीं नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं पूछूँगी, वो तुम डांस कर रही थी ना तो तुम लोग इतने करीब आ गए तो तभी पूछा। तो कहती नहीं वो असल में इतने सारे लोग थे, उसने मुझसे डांस को कहा तो मना नहीं कर पाई, काफ़ी रूड लगता है ना, इसलिए मैंने हाँ कर दी थी। तो कहती है अच्छा। फिर ये कहती है उसे कि एक बात कहूँ, आपको अपने मंगेतर को ना काबू में रखना चाहिए थोड़ा, क्योंकि ना अब देखिए मेरे साथ डांस करने लगा, हाँ अपनी बीवी जो पहली बीवी थी उसको बोलने में ज़रा भी टाइम नहीं लगा और आपसे शादी करने को हाँ कर दिया। अब काफ़ी कितना फ्लर्टी नेचर है ना, कल को क्या पता किसी और से शादी करने को हाँ कर दे। काफ़ी फ्लर्टी नेचर है ना, अब उनको लड़कियाँ पटाना और फिर उन्हें छोड़ना उनकी आदत है ना, तो और उन लड़कियों को काफ़ी इम्प्रेस करना उन्हें पसंद है ना, इसलिए। और एकदम से निवेदिता ना उसे देखने लगती है तो एकदम से कहती है कि वैसे एक और बुरी आदत है उनमें, आपके जो मंगेतर हैं वो डांस बहुत बुरा करते हैं। फिर ये दोनों हंसने लगते हैं और फिर क्या होता है, वहाँ पे रवि आ जाता है, कहता है क्या बात है, आप दोनों हंस रहे हैं, ऐसी कौन सी बातें कर रहे हैं? तो देविका कहती है मिस्टर रवि एक्चुअली में बात हम आपके बारे में ही कर रहे हैं इसलिए। तो वो कहता है अच्छा ऐसी कौन सी हमारे बारे में बड़ी बात हो रही है, हमें भी जाननी है, हमें भी बताइए। तो निवेदिता कहती है अरे रवि मैं वो बात मैं तुम्हें बाद में बता दूँगी, हाँ वो क्या है ना, वो मिस्टर सूद तुम्हें ढूंढ रहे थे बहुत देर से, वो बिजनेस मीटिंग के बारे में बात करनी है ना, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो तुम उनसे बात कर लो, ठीक है ना, बहुत ज़रूरी है ना, तुम तुम बात कर लो जाके।
तो वो सोचता है, उसका मन तो इधर लगा होता है देविका में, लेकिन फिर भी जब निवेदिता कहती है तो वो मना नहीं कर पाता है और कहता है अच्छा ठीक है। फिर वो उधर मीटिंग के लिए इधर चला जाता है। फिर अंबिका सोचने लगती, पता नहीं उसने अभी तक काम किया नहीं किया, उस मैंने तो अपना काम कर दिया है झूमर के नीचे बैठा के, बट उसने अभी तक नहीं किया है। फिर वो सोचती कहती कि अरे मैं भी कितनी स्टूपिड हूँ ना, मैंने रवि को तो भेज दिया मिस्टर सूद के पास, बट मुझे भी साथ में ही हम दोनों को मीटिंग करनी थी तो मैं भूल गई, मैं अभी आती हूँ हाँ, और हाँ तुम जाना नहीं, मेरी कभी बात ख़त्म नहीं हुई है। तो कहती ठीक है। तो ये कह के वहाँ से जो निवेदिता होती है वो तो चली जाती है और इधर ये बैठी हुई होती है तो रवि सोच रहा होता है देविका के बारे में, कैसे उसने डांस के लिए कहा और कैसे उन लोगों ने साथ में डांस किया। उसकी हर एक बात सोच रहा होता है, वो हर समय उसी के ख्यालों में खोया हुआ रहता है और बहुत ड्रिंक कर रहा होता है। तभी विकास भैया देख लेते हैं दूर से और वो आते हैं, कहते रवि क्या कर रहा है, हाँ ये सब क्या किया जा रहा है, तुझे पता तो है ना ड्रिंक करता है तो तेरे दिमाग पे चढ़ जाती है और मत करना ये सब, ये सब तेरे लिए नहीं है। तो कहता क्या करूँ भैया, आप ही बताओ ना, मुझे मैं अंबिका मेरी हो नहीं सकती और वो देविका भी है नहीं, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं नहीं चाहता मेरा दिमाग और दिल, हाँ मैं चाहता हूँ कि वो हर समय ऐसे ही रहे। तो कहता है लेकिन तुझे समझना होगा, तू अभी भी अंबिका में ही देविका को ढूंढा, अंबिका देविका नहीं है, अंबिका की एक अपनी दुनिया है और उसकी दुनिया से तेरी दुनिया का दूर दूर तक लेना देना नहीं है, तुझे समझना होगा, भूल जा तू ये सब। हाँ और फिर इधर दिखाते हैं, इधर निवेदिता सोचती है क्या है, ए, मैंने तो उसे बैठा दिया, वो यहाँ पे बैठी थोड़ी ना रहेगी और ये कहाँ चला गया, अभी तक उसने झूमर क्यों नहीं गिराया है। वो अपनी टेंशन में होती है। इधर रवि जो है वो ड्रिंक पर ड्रिंक किया जा रहा होता है, वो सोच रहा होता है उसके बारे में और फिर वो ऐसे ही सोचता रहता है उसी को, उसको देखता है, उसे लगता है कि वो जैसे देखती है, जैसे उसके पास जब होती है तो उसे उसी का एहसास होता है। वो बार बार यही सोच रहा होता है। तभी फिर क्या होता है, उसे फिर वो वहाँ बैठी हुई होती है अकेले, वो इतनी ड्रिंक कर रहा होता है, इतनी ज़्यादा कि वो ड्रिंक करते करते जो है ना एकदम से फिर ये बैठी हुई होती है ना वहाँ पे, तभी वहाँ पे ये रवि भी चला आता है और उसे देखता है तो वो कहती है मिस्टर गरेवाल आप यहाँ? कहता है हाँ मैं यहाँ। वो देविका से कहता है एक बार फिर मेरे साथ आप डांस करेंगी? तो वो कहती नहीं बिल्कुल नहीं। तो कहता है ये मेरे सवाल का इस तरीके से जवाब नहीं आपने दिया। तो कहती है एक बार बताइए, मैं आपके साथ जब डांस कर रही थी तब मैं आपके डांस बीच में ही छोड़ के गई, इससे अच्छा क्या जवाब हो सकता है? कहता है नहीं।
तो कहती है, और क्या? वैसे मुझे भी आपसे कुछ पूछना है कि ये बताइए कि यहाँ पे कोई स्पेशल अनाउंसमेंट होने वाली है क्या आपकी इंगेजमेंट या शादी से लेकर? तो कहता है, नहीं, क्यों आप क्यों पूछ रही? कहते, नहीं, मुझे ऐसा लगा तभी मैंने पूछ लिया। कहता अच्छा। तो कहता है कि अच्छा मुझे आपसे पूछना है, एक बात पूछूँ? कहते हैं हाँ बताइए। कहते कि आप मेरी और निवेदिता की इंगेजमेंट या शादी देख पाएँगी? तो एकदम से चुप हो जाती, कहती ये कैसे सवाल हुआ? हाँ मुझे इससे क्या मतलब है, आप मिस लूथरा से कीजिए या किसी से कीजिए, मेरे से क्या लेना देना। मैं तो इसलिए पूछ रही थी कि जिस तरीके से वो आपको फैमिली को नचाती घूमती, इस तरीके से आपको भी नचाएगी, और आपकी उनकी दो जोड़ी बड़ी अजीब सी है, इसलिए मैंने पूछा, और मुझे क्या करना है इन सब बातों का। कहते हैं नहीं, मुझे आपके चेहरे से लग रहा है कि आपको फ़र्क पड़ता है इन सब चीज़ों का। फिर दिखाते हैं कि यहाँ पे निवेदिता जो है उस वेटर से कहती है कि क्या तुमने काम अभी तक किया कि नहीं किया, हाँ तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो कहता है मैं काम की करने गया था, लेकिन वो आपके वो कौन है विकास भैया, वो बीच में आ, आ गए वहाँ पर, उन्होंने मुझे देख लिया, मुझे लगा वो मुझ पर शक कर रहे हैं और वो वहीं पर रुक गए, तो मुझे मजबूरन वहाँ से हटना पड़ा क्योंकि वो तो मुझ पर ही निगाह रखे हुए थे। फिर मैंने सोचा मैं क्या करूँ, हाँ मैं ऐसे तो कर नहीं सकता हूँ क्योंकि अब तो वो मेरे ऊपर निगाह रखे हुए हैं, इसीलिए मुझे मजबूरन वहाँ से हटना पड़ गया। तो कहती फिर अब क्या करोगे? तो कहता मुझे कुछ ना कुछ सोचना पड़ना होगा, ऐसे मैं नहीं कर सकता हूँ। तो कहती वो वहाँ पे बैठी तो नहीं रहेगी ना तुम्हारे लिए, हाँ तुम कितनी देर में बैठा ले रखो, मैंने तो काम किया, अब तुम जल्दी से करो ना जाकर। कहता हाँ मैं कोई ना कोई तरीका ढूंढ के जाता हूँ। तो कहती जल्दी जाओ ना तुम, क्या करोगी? तब वो कहता है कि अब मैं उस तरीके से तो नहीं कर सकता हूँ ना, किसी दूसरे तरीके से ही करूँगा तभी हो पाएगा, और करूँगा तो मैं ज़रूर, क्योंकि मैं काम को तो अपना बीच में नहीं छोड़ता हूँ, लेकिन अब तरीका दूसरा होगा। तो निवेदिता कहती हाँ तो तुम जल्दी जाओ। और इधर दिखाते हैं रवि जो होता है वो उससे पूछता है कि अच्छा, तो वो कहती मुझे जाने दो यहाँ से, ठीक है मैं जा रहा हूँ। वो कहता है नहीं मेरे सवाल का जवाब दो। तो वो कहती कौन से सवाल का जवाब दूँ, आप किसी से करो, मुझे क्या लेना देना है। कहता नहीं आप ये बताओ कि उसको फिर वो जो है ना ज़बरदस्ती उसको कमरे में खींच के ले आता है रवि, क्योंकि रेविका मान ही नहीं रही थी। फिर उससे पूछता है कि बताओ तुम मुझसे मेरे बारे में क्या फ़ील करती हो? वो कहती क्या मैं कुछ नहीं फ़ील करती हूँ। कहता नहीं मुझे बताओ तुम मेरे बारे में क्या फ़ील करती हो, मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ, तुम्हें पता है मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ, और दर्द क्या होता है हाँ? मैं तुम्हें बताता हूँ दर्द क्या होता है, मुझसे पूछो, मैं सो नहीं पाता हूँ, मैं खा नहीं पाता हूँ, मुझे सुकून नहीं मिलता है, और तुम बताओ तुम बताओ, तुम क्या फील करते हो मेरे लिए? मैं कितना दर्द में हूँ तुम्हें पता है? मुझसे रहा नहीं जाता है तुम्हारे बगैर। हाँ, मैं अपनी देविका को बहुत प्यार करता हूँ। तुम जिस तरीके से देखती हो मुझे तुम्हें देविका नज़र आती है। जिस तरीके से जब मैं तुम्हारे पास होता हूँ, तुम मेरे पास होती, मुझे देविका फील होती है। हाँ, मैं कैसे रहूँ, मुझसे नहीं रहा जाता मेरी देविका के बगैर। मुझे लगता है कि तुम ही हो। प्लीज़ मुझे बताओ तुम मेरे बारे में क्या फ़ील करती हो। हाँ प्लीज़ बताओ। तो वो एकदम से घबराने लगती है। रवि कितनी इमोशनल बातें सुन के वो भी इमोशनल होने लगती है। वो कोशिश करती है वहाँ से जाने की, मगर रवि इतनी ड्रिंकी होता है कि अपनी सारी बातें बोले दे रहा होता है और बिल्कुल भी। तो कहती मिस्टर अग्रवाल आपने बहुत ड्रिंक कर रखी। कहता हाँ मैंने की है, लेकिन मुझे बता, मुझे जानना है, मुझसे नहीं सहा जाता ये सब, प्लीज़ मुझे बताओ कि मैं क्या करूँ। हाँ मुझे तुम्हारे लिए इतना फील करता हूँ, इतना प्यार करता हूँ, तुम ऐसा क्यों कर रही हो, मुझे बताओ ना। पर वो क्या बताए, वो कहती है मिस्टर अग्रवाल आप ये क्या कर रहे हैं सब, हाँ आप होश में तो हैं ना। वो भी कुछ टाइम के लिए जो है देविका बिल्कुल भूल सी जाती है कि वो अंबिका है और वो भी उसके तो, उसके उसमें इमोशनल में आने लगती है और वो बहुत ज़्यादा जो है वो भी परेशान होने लगती है इस चक्कर में। और धीरे धीरे वो भी उसके करीब, उसको वो बार बार भागने की कोशिश तो करती है मगर उसको वो पकड़ लेता है। कहता है नहीं प्लीज़ मुझे बताओ, मुझसे नहीं रहा जाता, मुझसे सब नहीं सहा जाता है, मैं कैसे रहूँ। तभी वो धीरे धीरे उसके करीब आता जाता है। तभी फिर कैसे भी करके वहाँ से भाग आती है और एक साइड में आके रोने लगती है। कहती मैं क्यों रवि की ऐसी बातों में आ जाती हूँ, जबकि मुझे पता है कि वो झूठ बोल रहा है, वो सब मुझसे प्यार नहीं करता है, फिर भी मैं उसकी बातों में आ जाती हूँ। बहुत रोने लगती है। फिर वो सोचती है मैं यहाँ से जाऊँ नहीं तो वो फिर आ जाएगा यहाँ पे मुझे ढूंढते हुए। फिर वो जो है वहाँ से भाग जाती है। और फिर इधर दिखाते हैं कि देविका तो वहाँ से चुपचाप भाग जाती है, लेकिन वहाँ पे जो है वो आता है, वो जो उसको आदमी उसे ढूंढ रहा होता है ना, उसके बाद पीछे से रवि भी आता है, तो वो भी उसे ढूंढ रहा होता है कि अंबिका अंबिका कहाँ अंबिका, निवेदिता भी ढूंढ रही होती है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर video अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye bye friends, take care.